दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों न्यू ईयर तो आप हर साल मनाते हो भाई साहब, लेकिन हिंदू नववर्ष कल से चालू होने वाला है, इसलिए हिंदू नववर्ष की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। अब दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह खबरें लेकर आते हैं, उनका मजेदार विश्लेषण होता है, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे भैया जी कम्युनिस्ट लोग, इनको भैया जी दोनों हाथों में लड्डू चाहिए। ज्वाइन कर लिया है ईसाई धर्म, लेकिन मजा चाहिए हिंदू धर्म का। तो भैया जी यही पाखंड है, उस पर कोर्ट ने लगा दी है रोक। तो भैया SCO में भारत और Pakistan फिर भिड़ गए हैं, Pakistan को पीछे हटना पड़ा है। यूरोपियन यूनियन carbon tax लगा रहा है तो भारत भी जवाबी कार्रवाई कर रहा है, कौन सी चर्चा करेंगे। तो भैया रूस को दे रहा है Pakistan तोहफा, कैसे? Ukraine को हथियार सप्लाई कर रहे हैं, टैंक टैंक रूस के भैया जी होश उड़ा दिए हैं उन्होंने। तो दोस्तों ये जो पूरा घटनाक्रम है वो एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों आप देख लीजिए, ये साहब कम्युनिस्ट हैं और भैया जी चुनाव जीत चुके हैं, MLA हैं। MLA किससे बने? एससी की सीट से। मतलब इन्होंने ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया, उसके बाद लड़ना है चुनाव एससी सीट से, जीत गए तो भैया छाती भी पीटेंगे गौरव के साथ। तो भैया जी कोर्ट ने कहा है, हम नहीं कह रहे हैं कि भैया जी ये जो election है वो कैंसिल हो गया है, आपको एससी रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। तो भैया जी बिल्कुल सही किया है, क्योंकि ये जो लोग कर रहे हैं, ये लोग हक मार रहे हैं उन अनुसूचित जातियों जनजातियों का, जिन्होंने तमाम लालच के सामने सर ना झुकाते हुए हिंदू धर्म को नहीं छोड़ा, सनातन धर्म को वो थामे रहे। और इन्हीं लोगों के उत्थान के लिए बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने आरक्षण दिया था भाई साहब, इसलिए इनका हक मारने की बिल्कुल भी इजाजत इनको नहीं होना चाहिए। जो लोग हिंदू धर्म में हैं उन्हीं के लिए रिजर्वेशन उपलब्ध रहना चाहिए, ऐसा हमारा पक्का विश्वास है। और कोर्ट ने भी भैया जी अब तो सील लगा दी है, लेकिन इन लोगों का जो पाखंड है भैया जी लेफ्ट लिबरल लोगों का, वो फिर से उजागर हो गया है कि एससी और एसटी को यही भड़काते रहते हैं दिन रात हिंदुओं के खिलाफ, और उनका हक भी यही मारते हैं भैया जी, हमारे सामने है। अब दोस्तों आपको ये साहब दिख रहे हैं, कहने को तो भैया जी पत्रकार हैं, रिपोर्टर हैं, लेकिन NGO बना रखा है भैया। NGO का काम था ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना, इनको आता था पैसा और उस पैसे का इस्तेमाल अंततः किया जाता था टेररिज्म में, भारत को तोड़ने के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता था। तो मोदी साहब ने कहा ये तो ना चलेगा भैया जी, रोक लगा दी, गिरफ्तार कर लिया। अब बिलबिला रहे human rights, freedom of expression, मतलब तुम्हें देश जलाने की आजादी दे दें, क्या चाहिए भैया जी? तुम्हें मोदी बुरा लगता है तो लगता रहे, हम सभी मोदी जी का साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अगर हमने मोदी जी का साथ छोड़ा तो इन लोगों को मिल जाएगी खुली छूट देश को लूटने और मिटाने की।
इसी बीच दोस्तों समय समय पर हमसे दर्शक लोग कहते हैं कि यार हमारे नॉर्थ India के जो राज्य हैं वो प्रगति क्यों नहीं कर रहे हैं, क्यों हमारे यहाँ के लोग जो है मजदूरों की तरह साउथ India के राज्यों में जाते हैं। तो कारण आपके सामने है, देख लीजिए। पहले कर्नाटक ने अपने लेबर लॉस चेंज किए, अब तमिलनाडु करने जा रहा है। तमिलनाडु भी वही सुविधाएं दे रहा है, इनफैक्ट चीन से बढ़िया सुविधाएं दे रहा है, ताकि चीन की कंपनियां फॉक्सकॉन, विंस्ट्रॉन, एप्पल वगैरह कर्नाटक और तमिलनाडु में अपनी फैक्ट्री लगाएं, लोगों को रोजगार मिले। तो भैया जी हमारा बड़ा सवाल ये है, समझ में नहीं आता कि ये हमारे जो नॉर्थ India के राज्य हैं वो क्या भैया जी होली में भांग का गोला खाए बैठे हैं? मतलब आप क्यों बात नहीं कर सकते एप्पल से? आप कानूनों का परिवर्तन क्यों नहीं कर सकते? आप खुश हो यदि आपके लोग दूसरे राज्यों में मजदूरों की तरह जाएं, आप टैक्स नहीं कमा पा रहे हो। भैया जी नेताओं को क्या फुर्सत नहीं है? क्या कर रहे हैं हमारे नेता लोग भैया जी, समझ में नहीं आता। और फिर लोग जो है जलते रह जाते हैं किसी से, कर्नाटक से, तेलंगाना से, तमिलनाडु से। भैया जी जलने से कुछ नहीं होगा। आज देखो ये लेबर लॉस चेंज हुए हैं, इतिहास हमारे सामने बदल रहा है। मैन्युफैक्चरिंग में साउथ India के राज्य नॉर्थ India के राज्यों से बहुत आगे निकल जाएंगे। दुर्भाग्य ही है भैया कि हमारे राज्यों के जो नेता हैं उनको एक दूसरे पर कीचड़ उछालने से फुर्सत नहीं है, मुख्यमंत्रियों को भैया फोटो खिंचाने से फुर्सत नहीं मिलती, तो कैसे वो ये लॉ चेंज करेंगे। अब दोस्तों रूस को भैया जी बड़ा शौक है क्या कि भैया हम India को कंट्रोल में कर लेंगे यदि Pakistan हमारे मदद में आ जाए। अच्छा, Pakistan से मदद लेनी है तो बेटा ले लो मदद। देख लो चवालीस टैंक भेज रहे हैं Ukraine को, और ये जो टैंक जा रहे हैं ये अब रूसी सैनिकों के सर पे आग बरसाएंगे। Pakistan ने डील कर लिया पश्चिमी देशों से कि भैया जी पैसा मिल जाएगा इनको बदले में इन टैंकों की सप्लाई करने के बाद। रूस के साथ ये जो हो रहा है बहुत अच्छा हो रहा है, रूस इसी के लायक है भैया जी। रूस ने कच्चा तेल सप्लाई किया, डिस्काउंट पे सप्लाई किया, गेहूं सप्लाई करी इसी दिन के लिए। यही दिन देखना था आपको। हम रूस से भैया जी फिर कह रहे हैं आप भारत को अच्छी डील दीजिए, भारत आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगा। लेकिन आप अगर ये सोचो कि Pakistan को अंकुश बना के आप भारतीय हाथी को अपनी राह पे चला लोगे तो भैया जी वो होता होगा पहले, अब ना होगा मोदी जी के शासनकाल में। ये बात कान खोल के सुन लो आप, नहीं तो इसी तरह Pakistan आपका शोषण करता रहेगा, करवाते रहो भाई साहब। अब दोस्तों इन यूरोपियन यूनियन के देशों की हमें समझ में नहीं आती। अभी जो है Ukraine का युद्ध समाप्त नहीं हुआ है, लेकिन इनमें इतनी गर्मी चढ़ी हुई है कि क्या कर रहे हैं, आ बैल मुझे मार। क्या कर रहे हैं भैया जी? तो भैया जी भारत से जो स्टील जाता है उस पर लगा रहे हैं carbon tax. बोला यदि भारत के स्टील के प्रोडक्शन में प्रदूषण फैलता है तो हमें बताओ कितना प्रदूषण फैला, उसके अनुसार हम टैक्स लगाएंगे। तो भारत ने भी कह दिया हम भी चुप नहीं बैठेंगे, हम भी टैक्स ठोकेंगे भैया अगर आप हमारे देश में माल भेजोगे। अरे भैया जी कोई छोटी मोटी बात नहीं है, आठ बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट है भारत का, उस पर तलवार लटक गई है। अब भैया जी इन्होंने carbon tax ठोक दिया तो उससे भारतीय स्टील महँगा हो जाएगा, हमारा स्टील बिकेगा नहीं। अरे हमारी इंडस्ट्री की छोड़ दो, आपके लोगों को स्टील महँगा पड़ेगा, इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? दूसरा पर्यावरण पर्यावरण इन लोगों ने कभी ज़िंदगी में एक पेड़ लगाया है? पानी का एक लीटर पानी बचाया है? पानी की बर्बादी जे करें भैया, दिन रात एसी का इस्तेमाल जे करें और carbon tax भारत पे ठोकें, कैसा अन्याय है भैया जी। इसलिए भैया जी हम कहते हैं कि जे जो है ब्रेड पर बटर नहीं लगाते, पाखंड लगा के रोज चाटते हैं भाई साहब, बहुत दुष्ट लोग हैं। इसी बीच भैया जी ये रूस भैया जी और चीन Pakistan को लेके आए थे SCO में, अब इसी तमाशे के लिए लेके आए थे क्या? देखो भैया जी डॉक्टर्स की कॉन्फ्रेंस थी, मतलब उसमें राजनीति का कोई लेना देना नहीं है। बेस्ट प्रैक्टिसेस डॉक्टर्स की जो होती हैं वो आदान प्रदान करनी थी भैया जी, बातचीत करना था, टाइम पास करके निकल लो। लेकिन इनको भैया जी उसमें भी राजनीति करनी है। सोचो आप, मतलब जो map इस्तेमाल किया उसमें जानबूझ के इन्होंने Kashmir को अपना हिस्सा दिखाया। भारत विरोध प्रदर्शन करता है हर बार, लेकिन ये बाज नहीं आएँगे भैया जी, कुत्ते की पूंछ है, इतनी जल्दी इतने जल्दी सीधे हो जाते तो बात ही अच्छी ना हो जाती। और दोस्तों जबकि इतना दुष्ट देश है कि भैया जी इन्होंने SCO की मीटिंग छोड़ दी, लेकिन भैया जी ध्वज नहीं छोड़ेंगे अपना। इतना ज्यादा बेमनस्य है इनमें भारत के प्रति, भारत को मिटाने के लिए ही ये जिंदा हैं। तो भैया जी भारत में करण थापर जैसे बड़े बड़े विद्वान बैठे हुए हैं, वो क्या कहते हैं, भारत बहुत दुष्ट देश है। बोले क्यों? बोले इसलिए कि हम पाकिस्तानियों को वीजा नहीं देते, हम मतलब पाकिस्तानियों को वीजा दें ताकि वो हमारे देश में बम फोड़ें। हम तो ये कहते हैं भैया जी वो कसाब है ना, चले गए ऊपर, उन कसाब को जो है जेल में रखने के बजाय जो है करण थापर के घर में भेजना चाहिए था, तुम खिलाओ इसको बिरयानी, तभी इनको सवाद पड़ता। भैया जी क्या होता है भैया आतंकियों से डील करना। दुर्भाग्य की बात क्या है कि ऐसे ही लोगों ने सत्तर पचहत्तर सालों तक भारतीय राज्य नीति को प्रभावित किया। यही कम्युनिस्ट लेफ्ट लिबरल मानसिकता है जिसने जो है भारत का बेड़ा गर्क किया है। इसलिए भैया जी हम तो बार बार कहते हैं, यदि हमने मोदी जी का साथ छोड़ा तो ये जो करण थापर जैसे लोग हैं ये फिर सर उठाएँगे और भारत में ऐसी पॉलिसी बनेगी जो भारत के लिए नहीं पाक के लिए हितकारी होगी। ये भैया जी ही इसलिए रहे हैं ताकि भारत Pakistan का उद्धार कर सके, क्योंकि इनको मिलती है Pakistan के द्वारा फंडिंग और कुछ नहीं है भाई साहब। इसी बीच दोस्तों आप में से जिन लोगों ने ऑप्शंस का कारोबार किया है उनको एक चीज पता है कि भैया जी अगर आप ऑप्शन सेल करो तो मार्जिन भले ही ज्यादा लगता है, लेकिन जीतने की, पैसा कमाने की संभावना अधिक होती है। लेकिन जब आप ऑप्शन सेल करते हो तो डर क्या लगता है कि यार लॉस अनलिमिटेड हो जाएगा।
तो कैसे हम इस लॉस को भी लिमिटेड करें, मतलब जीत की संभावना भी अधिक हो और लॉस भी लिमिटेड हो जाए, वही हम बताएंगे आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। आचार्य चाणक्य की जो एडवांस्ड हेजिंग स्ट्रेटजीज हैं वो कवर करेंगे हम इस कोर्स में। आप में से जो लोग हमारे ऑप्शन कोर्स के स्टूडेंट्स हैं उनको तो भैया एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स ज्वाइन करना ही चाहिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आप आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। जल्दी ही ये चालू होने वाला है कोर्स। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।